वैसे मेरा नाम आनंद कमलेश त्रिपाठी है, आप मुझे Bindaas Bhojpuriya पर देख रहे हैं। मेरे साथ है अभिनेता देव सिंह। देव भाई, खुशी का भी खबर है कि आपकी एक दो नहीं बल्कि तीन तीन, जी हाँ, देव सिंह की एक दो नहीं बल्कि तीन तीन फिल्मों को उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की फिल्म बॉडी फिल्म बंधु से सब्सिडी मिली है, अनुदान मिला है। कैसे रिएक्ट करेंगे?
आ, ये तो बहुत खुशी की बात है। हर ये ये मैं इसलिए कहूँगा कि जो निर्माता आ, का आ, की फ़िल्म में कुछ नुकसान अगर हो जाता है तो ये ये जो सब्सिडी है, ये जो ये ये सब्सिडी जो है उसको कवर कर देती है और वो प्रोड्यूसर वापस हिम्मत करता है दूसरी अच्छी फिल्म बनाने का। तो ये ये सिलसिला अच्छा है। और मेरी तीन फिल्मों का मिला और तीनों फिल्मों कोइंसिडेंटली मेरे तीनों फिल्मों के हीरो कल्लू भैया हैं, छोटा भाई अपना, और एक फिल्म के डायरेक्टर हैं रजनीश मिश्रा जी, जो कि आज के तो बहुत कमाल के निर्देशक हैं, प्रदीप शर्मा जी निर्माता हैं। एक फिल्मों में नीरज रणधीर जी हैं डायरेक्टर और एक फिल्म के डायरेक्टर हैं प्रमोद शास्त्री जी। और प्रमोद शास्त्री जी एक ऐसे इंसान हैं कि उसी फिल्म में मैं उनके साथ मिला था पहली बार और बैक टू बैक मैंने उनके साथ चार फिल्में करी हैं और सब फिल्में कमाल है। आन बान शान अभी ट्रेलर आप लोगों ने देखा होगा, बहुत प्यारी फिल्म बनी है वो भी। प्रमोद जी मुझ पर जैसे भैया बिलीव करते हैं वैसे प्रमोद जी बिलीव करते हैं और हमेशा चारों फिल्मों ने चार अलग अलग किरदार दिया है। तो सब्सिडी जब मिलती है तो वो प्रोड्यूसर वापस खड़ा होता है दूसरी फिल्म बनाने के लिए, हिम्मत रहती है उसको कि चलो यार हम अपनी फिल्म एक और बनाएं। और राज तिलक में हम लोगों ने पूरा बनारस में शूटिंग किया था, फोर्टी टू डिग्रीज़ में हम लोगों ने एक्शन किया था मैं और कल्लू भाई ने, तो और वो उसको आज सब्सिडी मिलती है तो अच्छा लगता है। प्रदीप जी के साथ मैंने दो फिल्में की थी और वो फिल्म ऐसी इसलिए बहुत यादगार है मेरे लिए कि मेरी शादी हुई थी और मैं शूटिंग करने गया था। <laughs> तो वो फिल्मों से मेरे मतलब मेरे पैरों के रंग नहीं निकले थे और मैं शूटिंग कर रहा था, तो ये अच्छा है। राज तिलक इसलिए याद है। और प्रदीप जी बहुत अच्छे इंसान हैं, रजनीश भैया बहुत अच्छे हैं, उसमें मैं मेन विलन था, साहब अवधेश भैया थे, संजय जी थे, सुशील जी होते। जब ये तीनों कलाकार होते तो आपको आपके ऊपर प्रेशर ऐसे ही बना रहता है कि अच्छा करना है और अच्छे अभिनय करना है। और नीरज रणधीर जी के बारे में इतना बोलूँगा, बहुत ही जितने अच्छे निर्देशक उतने अच्छे लेखक और उनके साथ काम करके बहुत अच्छा।
एक अच्छी टीम होने की वजह से ही फिल्म अच्छी बनी और शायद इसीलिए सरकार ने भी मदद के लिए हाथ जो है वो आगे बढ़ाए। वैसे देव जी, इसमें जब सब्सिडी की लिस्ट है तो 22 फिल्में हैं भोजपुरी की जिन्हें सब्सिडी मिली है, नब्बे लाख रुपए तक, 89 लाख तक सब्सिडी मिली है और अच्छी बात है, अच्छा कदम है। मैं समझता हूं कि कल्लू की सबसे ज़्यादा तीन फिल्मों को सब्सिडी मिली है, आ, उसके बाद पवन सिंह की दो और निरहुआ की दो। लेकिन बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि खेसारी लाल की किसी फिल्म को सब्सिडी नहीं मिली है। अनफॉर्चुनेट है ये कि उस लिस्ट में खेसारी लाल की कोई फिल्म नहीं है। आ, फैंस का थोड़े से उससे मायूस ज़रूर हुए हैं। देव सिंह कैसे रिएक्ट करते हैं, ये होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था?
नहीं नहीं, अगर मैं मैं देखिए सब्सिडी मिलेगी तो मुझे ऐसे भी कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, नहीं मिलेगी तो भी मुझे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। मेरा ये कहने का मतलब है कि अगर कोई फिल्म थी उनकी और वो सब्सिडी के लायक थी तो उनको देना ही था, देना ही चाहिए।
हर फ़िल्म लोग, मैं क्या बोला, सब फ़िल्म बनाते हैं कि यूपी में लोग शूट इसलिए करते हैं कि सब्सिडी मिले, हमको सब्सिडी मिल नहीं। तो आपको अगर याद होगा तो पिछले पाँच साल के पहले कोई फ़िल्म सब बॉम्बे में शूट होती थी, इवन बॉम्बे से सटे गुजरात, संजान और बड़ोदरा में शूटिंग होती थी।
प्रोत्साहन मिले हमें।
तो अगर Khesari जी की फ़िल्म का ऐसा अगर हो, को, कोई फ़िल्म थी, अब मुझे नहीं पता कौन।
तीन फ़िल्में जो, जो, जो थी एक का नाम था बलमजी लव you बागी और जी बलमजी लव you.
जी जी। हाँ, मैं वो मैं फ़िल्म में था।
जी आप उस फ़िल्म में थे। उस बताया जा रहा है कि ये तीन फ़िल्में थी जो हालाँकि इनके बारे में मुझे बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है लेकिन ये सूत्र के बारे में ये पता चल रहा है कि तीन फ़िल्में सब्सिडी में गई थी। उनके साथ क्या हुआ ये शायद फ़िल्म बंधु बेहतर बता सकता है।
तो हाँ, ये वो ज़्यादा बेहतर बता सकता हो सकता कुछ पेपर के प्रॉब्लम हो, समथिंग कुछ ऐसा हो, इस वजह से ना मिला हो। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि Khesari जी की फ़िल्मों को नहीं मिला सब्सिडी। पिछले साल भी काफ़ी फ़िल्मों को मिला था सब्सिडी, मुकद्दर को मिला था उनकी फ़िल्में को पिछले बार में, मेरे को याद है अच्छे से।
पिछले साल उन्होंने अखिलेश सिंह के साथ फ़ोटो नहीं खिंचवाई थी ना सर?
तो पता नहीं पिछले साल सब्सिडी मिली थी इसलिए क्या कि अखिलेश जी के साथ फोटो खिंचवाई इसलिए नहीं मिली सब्सिडी क्या? तो अच्छी बात है ना, अगर अखिलेश जी की सरकार आएगी तो फिर उन्हीं को मिलेगी फिर, ये तो बहुत अच्छी बात है अगर ये मसला है तो। इस मामले में मैं फिर मैं एकदम अज्ञान हूँ, कुछ नहीं बोल पाऊँगा इसमें, फिर क्या बोलूँ। लेकिन अगर अगर अखिलेश जी के साथ फ़ोटो खिंचवाने की वजह से उनको सब्सिडी नहीं मिली तो जब जब सिर्फ उनका उनकी सरकार आएगी तो सिर्फ इनको मिलेगी, ये तो और अच्छी बात है।
जी आ, ये तो खैर मैं नहीं कह रहा हूँ लेकिन कमेंट्स के ज़रिए लोग कह रहे हैं कि सपा से जो नज़दीकियाँ हैं Khesari लाल की शायद वो इस रिश्ते में कटुता भर रही हैं इस रिश्ते में थोड़ी सी कड़वाहट भर रही है बीजेपी के साथ।
तो अच्छी बात है ना कि जब अखिलेश जी की सरकार बनेगी दिनेश जी को नहीं मिलेगा, विरोधी हैं फिर तो।
तो अब ये तो खैर ये तो वक्त बताएगा और किसकी सरकार आएगी एक चुनावी मुद्दा हो सकता है। लेकिन जब आ, देव सिंह एक फ़िल्म अगर किसी और फ़िल्म को इसको भी सब्सिडी मिली होती तो देव सिंह की तो चार फ़िल्में हो जाती।
हाँ, मैं, मैं मतलब ये तो अच्छा लगता है। बालम जी अभी मैंने बड़ी मेहनत करी थी उस फिल्म में, अच्छा है। प्रमांशु जी डायरेक्टर थे उसका, आनंद रुंगटा जी निर्माता थे। और पर उसे हमारा कोई बेनिफिट नहीं होता कि चलो हीरो मैं उस फिल्म में हूँ तो मेरे को सब्सिडी मिली। लोग काउंट करते हैं हीरो हैं इसके लिए सब्सिडी मिली, निर्माता निर्देशक और अच्छी फिल्में सब काउंट होती हैं। और खुशी होती है कि चलो दीनबंधु ने एक स्टेप उठाया, यूपी सरकार ने एक चीज़ है तो ऐसी की है कि जो हिम्मत तो दे रहा है हमारे निर्माताओं को फिल्म बनाने के लिए। लेकिन मैं तो अफसोस उनका करता हूँ कि जिन जिनको सब्सिडी नहीं मिल रही, जो एकदम जो बच्चे पैसे जुगाड़ करके, जो लोग बहुत ये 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 सोच के फिल्म बना रहे कि सब्सिडी से पैसा निकल जाएगा और उनको नहीं मिला तो उनकी तो हालत ख़राब है। जिनको मिल रही है तो फिर भी बना रही है। जितनी फिल्मों को सब्सिडी मिला है सारी फिल्में रिलीज हैं, सब सिनेमा हॉल में लगी हैं, सबने कुछ ना कुछ कमाया ही है। और मैं तो उसके बारे में अफसोस कर रहा हूँ कि जिनको जिनको कुछ मिला ही नहीं उनका क्या कर सकते हैं।
उन्हें बिल्कुल उन्हें मायूसी हाथ लगी है और वो ज़रूर इस चीज़ को इस चीज़ से दुखी होंगे। एक आखिरी सवाल देव सिंह आपसे करना चाह रहा हूँ कि हमारी फ़िल्म इंडस्ट्री लंदन जा रही है बहुत सारे लोग लंदन जा रहे हैं बाकायदा एक पूरी लिस्ट है लंदन में फ़िल्में शूट होने वाली हैं बताया जा रहा है कि बारह तेरह फ़िल्में शूट होंगी। देव सिंह इस साल लंदन जा रहे हैं शूटिंग के लिए या नहीं?
आ, नहीं, मैं मुझे टीवी से समय नहीं मिल पा रहा है, इतना लंबा टाइम मेरे को नहीं मिल पा रहा। लेकिन आप समझिए कि अगर अवधेश जी वहाँ शूटिंग कर रहे तो मुझे लगता है मैं ही शूटिंग कर रहा हूँ। हमारे मित्र मटरू जी वहाँ शूटिंग कर रहे हैं, मुझे लगता है मैं ही शूटिंग कर रहा हूँ। तो ये मेरे लिए मुझे लिए खुशी होती है कि चलो अपने लोग तो हैं। और लंदन आ, जब जब कहते हैं ना कि जब आपका लिखा होता है तभी आपको जाना है तो शायद मेरा अभी लंदन जाना लिखा ही नहीं क्योंकि मेरा पासपोर्ट भी अब <laughs> वो हो गया है, उसका टाइम एक्सपायर हो चुका है तो इसको रिन्यू करा लूँ पहले। हाँ लेकिन मैं एक नेपाली फ़िल्म कर रहा हूँ, बहुत बड़ी फ़िल्म है और उसके लिए मैं, उसके लिए मुझे छः सात कंट्री जाना है तो अगर उसके पहले अगर सब कुछ हो जाए तो अभी मैं बता रहा हूँ, अभी मैं कह नहीं सकता कि मैं जाऊँगा उस फ़िल्म में कि हाँ या ना, अगर छुट्टी नहीं मिल पाई तो। लेकिन एक बहुत प्यारी फ़िल्म नेपाली एक बड़ी फ़िल्म बन रही है, हमारे उसमें काफ़ी लोग हैं टीवी इंडस्ट्री अपने बॉलीवुड के भी हैं और नेपाल के काफ़ी एक्टर हैं, ऑस्ट्रेलिया के कुछ एक्टर्स हैं। तो बेबी let's see अगर उसमें गया तो गया, नहीं तो फिर जब किस्मत चाहेगी तब जाएँगे। हाँ मैं लेकिन जाऊँगा एक्टिंग के हिसाब से ही जब जाऊँगा।
आ, वैसे देव जी क्या ये महज इत्तेफाक है कि देव सिंह भी नहीं जा रहे हैं? पूरी इंडस्ट्री जा रही है ज़्यादातर कलाकार जा रहे हैं। एक देव सिंह नहीं जा रहे हैं एक हमारे और दोस्त हैं Khesari लाल यादव वो भी नहीं जा रहे हैं। ये कोई इत्तेफाक ही है कि दोनों ने बातचीत की भैया तुम भी मत जाओ मैं भी नहीं जाऊँ?
ये मैं तो नहीं बोलूँगा यहाँ अखिलेश से फ़ोटो खिंचा इसलिए नहीं गया। अब ये तो नहीं बोल सकता, लेकिन अब क्या अंदरूनी मामला है मुझे नहीं पता, लेकिन पिछले साल काफ़ी पाँच पाँच फ़िल्में उन्होंने करी थी उसमें।
जी।
तो इस बार का मेरे को सर मसला पिछले चार महीने से मैं थोड़ा भोजपुरी से कट भी गया हूँ, कट सा भी गया हूँ, काफ़ी मिलना जुलना भी कम है, लेकिन Khesari बस इतनी फ़िल्में हैं कि उनको लंदन जाने की क्या ज़रूरत है, यहीं इतना काम कर रहे हैं वो वो तो कभी खाली बैठते ही नहीं ना। एक फ़िल्म ख़त्म होती है दूसरी शुरू होती है, बीच में चार दस गाने भी कर लेते हैं वो, तो उनके पास फुर्सत भी नहीं है।
और सबके सब ट्रेंडिंग में होते हैं।
हाँ सब तो उनको फुर्सत ही कहाँ है। तो अच्छी है ना, अच्छी बात है कि लंदन रहे या इंडिया रहे, फ़िल्में बन तो रही हैं, फ़िल्में कर तो रहे हैं, बिज़ी तो हैं, सब बिज़ी हैं। मैं तो चाह रहा अच्छी बात है। और लंदन, मैं तो बोल रहा हूँ लंदन अगली बार भगवान स्कॉटलैंड ले जाए, कहीं और बाहर ले जाए, अब यूरोप भी शूट कर रहे हैं, स्विट्ज़रलैंड भी जाएँ सब, पेरिस भी शूट कर रहे हैं, तो ये भी अच्छा है ना, क्योंकि लंदन तो सब आप देख रहे हैं ना, अलग अलग शहर भी तो देखना ज़रूरी है।
आपको तो इंग्लिश भी आती है महाराज चले गए होते तो कई लोगों का काम आसान हो जाता।
हाँ ठीक है, लेकिन मैं, मुझे जाना होता तो मैं अपने हिसाब से जाऊँगा। हो सकता है मेरे को भगवान ने कुछ और ही रास्ता ढूंढ के रखा कि तुमको ऐसे जाना है, तो जब लिखा होगा तब चले जाएंगे। अब मुझे लंदन वंदन जाने का इतना बहुत बेसब्री नहीं कि लंदन चलना है, लंदन चलना है। अच्छा, अच्छी फिल्म करना है, कम करना है। बाबुल जैसी फिल्में कर रही है, जुगनू जैसी फिल्में करूँगा और अच्छा लगता है सब देख के। तो लंदन जब जाना होगा तो जब ले जाएंगे तो मैं रेडी हूँ जाने के लिए, तब तो मैं अपना पासपोर्ट रिन्यू करवा लेता हूँ।
<laughs> चलिए देव भाई बहुत बहुत शुक्रिया इस सारी बातचीत के लिए। काफ़ी लंबा हुआ इंटरव्यू और बहुत मज़ा आया आपसे बातचीत करने के लिए। आप लोगों को ये इंटरव्यू कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों तक इसे पहुंचाइएगा। शुक्रिया।
Thank you, thank you Anand ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अच्छा लगा आज बहुत दिनों बाद मैं बहुत खुल के बोला हूँ, मुझे बहुत, मुझे खुद बहुत अच्छा लग रहा है कि चलिए अच्छा ऐसे ही आप टकराते रहिए, हर महीने में एक दो बार मिल लेते हैं। एक दिन आइए हमारे सेट पे भी आइए, वहाँ भी लीजिए मज़े।
बिल्कुल ज़रूर आऊँगा, एक दिन टीवी वाले सेट पे आएंगे और कलाकारों से मिलेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को, बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारे सहयोगी दिलीप जी को सहयोग जो कि कैमरे के पीछे उन्होंने इस पूरे इंटरव्यू को शूट किया। तो देखते रहिए Bindaas Bhojpuriya. नमस्कार।